पूर्व मुख्यमंत्री चमपई सोरेन रविवार को गिरीडी के गांडे की भाजपा प्रत्याशी मुनिया देवी के चुनावी जनसभा में शामिल हुने बेंगाबाद के पेसरा टान मैदान पहुंचे जहां मुनिया देवी के साथ भाजपा नेता प्रवीन चौधरी समेत कई भाजपा नेता मौजूद थे गिरीडी भाजपा की अनुसूची जन जाती मोर्चा केस चुनावी जनसभा में बड़ी संख्या में गांडे विधानसभा की संथाली समुदाय की लोगों ने भी हिस्सा लिया ये कौन जानता था पूरू मुख्यमंत्री चमपाई सोरेन ने कहा कि जब उनकी आदिवासी बेटियां और बहने सुरक्षित ही नहीं है उन्हें खुद भी आदिवासी कहने में अपसंकोच होने लगा है संथाल परगना में आदिवासीों पर अत्या चार बढ़ गए है राजे के मुख्यमंत्री हेमन सोरेन नींद में है ऐसा नहीं चलेगा आप लोगों को जागना होगा पूरू मुख्यमंत्री चमपई सोरेन नीं हेमन सोरेन के साथ कॉंग्रेस पर भी हमला बोला और कहा कि सारा कुछ कॉंग्रेस के संकेत में हेमन बाबु कर रहे हैं उन्हें वस वोट लेने से मतलब है अधिवासी को वहां से एक ही एक चूप करते जा रहा है यह वर तमन सरकार उसको देख नहीं पा रहा है उसका आँके भी उधर नहीं जा रहा है नक उसका कान सुन रहा है हम तो देखा संताल पर गयना धर निका जीज़त क्रमल कमल शाप पर भोट देके बचाना है नहीं तो लूब भष्टा चाहर बोल बीटे का हिज़त को निलाम हो रहा है इसको रुखना है तो कमल शाप पर भोट देना नहीं कि इस सरकार जो आई जी में कोंग्रेस अर्चीडी नहीं बता भायगा ना यहां आजी वासी के लिए काम किया है ना यहां कमूल वासी के लिए काम किया है ना दलित के लिए काम किया है ना जालकंड लिए के लिए काम किया है शिरिफ साड़े चाज साथ शिरिफ भूट मस्चाचार आओ कहीं आज न्यूस विंग के लिए गेरेटी से मनोज कुमार पिंटू की रेपोर्ट अजबूत घर चाहिए तो अच्छे सिमेंट के साथ अच्छा सरिया भी लगाईए तभी तो ऐसा घर बनेगा जो पीडिया बरते तो कौन सा टेम्टी लगाए अरे एक ही तो है भारत का सबसे भरोसे मन सलूजा गोल्ड टेम्टी बार्स अच्छे सिमेंट के साथ लगाईए सिर्फ सलूजा गोल्ड टेम्टी बाबू सलूजा गोल्ड टेम्टी बार मजबूती सब कुछ है